वाटीज आप इपनी वेडियो वेडियो और आज मैं आप लोगे लिए एक ब्रैंड न्यू एनिमे लेकर आया हूँ मैंने दो तीन दीर पहले मेरे कम्यूनिटी टैप पे एक पोस्ट डाला था कि मुझे हपते में एक वीडियो करना चाहिए या इसके साथ मुझे एक और नए अनिमे स्टार्ट करना चाहिए तो आप लोगों में से बहुत लोगों ने कहा कि एक नए अनिमे स्टार्ट करो जो कि यूटूब में किसी ने नहीं किया है तो यूटुब में किसी ने किया है या फिर नहीं किया मुझे तो वो पता नहीं लेकिन ये एनिमे मुझे बहुत ज़्यदा अच्छा लगा और आप लोगों को भी अच्छा लगेगा बस देखो तो इस अनिमे के स्टार्टिंग में हमें कांसाई शहर को दिखा जाता है जैसे कि मैंने बोलाई था कि यह अनिमे फ्यूचर में सेट है तो बहुत सरे फ्यूचरिस्टिक स्टाब भी दिखा जाता है लाइक फ्लोटिंग कार्स हावा में तैने वाले बसे इस तरह के कुछ चीजे और टेक्निकली डेवलेप्ट एक शहर दिखाए जाता है तो उसके नेक्स इन पे एक लर्की को दिखाता है दिखाता है कि वो एक सील सेंटर पर काम करती है और जब उसका काम खतम हो जाता है व वो कार दूसरे जगह पर जाके ठुप जाती है और वो कार वाला चिल्लाने लग जाता है मतलब इस सीन में दिखाने की कोशिश की गई है कि यह लेर्की बहुत ही ज़दा दयाल है और उसके बाद दिखाता है कि वो लेर्की भागते बागते एक दूसरे गली पर आ गई है और आने के बाद देखता है कि बहाँ पर एक फुट स्टॉल लगा हुआ है जिसमें तोकोया की बिक रहा है तो इस लेर्की को बहुत ज़्यदा पसंद या तो वहाँ पर चली जाती है जाने के बाडर करती है लेकिन दिखाता है कि वहाँ पर एक और कास्ट्मर होता है वो जब दे रहा होता है उसके pocket से कुछ गिर जाता है कुछ पैसे गिर जाता है जब वो लर्की कहती है कि तुम्हारे pocket से कुछ पैसे गिर गया है वो लर्का कोई भाव नहीं देता है उसके बाद वो लर्का वहाँ से चला जाता है अपने बाइक पर जाता है तो वो लर्की उस प क्या कि जो खाना है वो प्रिप्यार हो गया है और वो लिर्की वो खाना ले लेता है लेकिन जब वो लिर्की पे करने जाती है दिखाता है कि यहाँ पर ओनलाइन पेमेंट नहीं होता तो वहापा जो सेल्स गाल होती है वो कहती है कि हम यहाँ पर सिर्फ कैश लेता है यहाँ और उनलाइन पेमेंट नहीं होता और उसके बाद वो जो लेरकी है देखती है कि उसके हाथ में वो पैसा है जो पैसा उस लेरके के पॉकेट से गिर गया था तो यह लेरकी इस पैसे से उसके खाने का पेमेंट नहीं करती है और उसके बाद दिखाता है कि जो सेल्स गाल है वो और दो लिर्के होता है उसी टीम के वो कहता है कि ये हमारे काम बैक का काम है और एक लिर्का कहता है कि तुम भापर मत जाओ बहाँ पर बहुत सरे लोगों का फाइट हो रहा है तुम भापर जाके सिंदा बापस नहीं आ सकते और ये बाइक वला लिर्का बहुत ज़दा confident होता प्समान में चलता यहां पर दूसरे लोगों के खिरकी पर दूसरे घरों पर चलता है मतलब क्या ही चलता है मुझे देख को मजा है और ये मजा मैं हिंदुस्तान के हरे बेक्ति को देना चाता हूँ और उसके next scene पे screen पे उसके कर्मो का फल दिखाता है दिखाता है कि वो एक criminal है और वो अकुदामा का एक member है और उसका जो estimated सजा है वो है 745 years का मतलब एक इंसान जिन्दा कितने साल रहता है 100 साल या पर 700 साल से ज्यादा उमर की सजा मिला है इसे मतलब यहाँ पर कुछ भी चल र हो रहा है और बहाँ पर उस fight के बीचों बीच ऊपर से अपना जो human है वह बाइक लेके के नीचे कूछ जाता है और कूदने के बाद दिखाता है कि एक बदे को बार चीज को और कहेता है कि ये तुमारे लिए Levy और वो यह चीज देने के बाहरा आ जाता है जो जब स्ढ़र या फिर smoking कर रहा होता है तब दिखाता है कि जो चीज उसने parcel किया था वो कुछ और नहीं एक bomb होता है और वो bomb फाटता है और दोनों गैंग के सारे के सारे यान मिलेगा जो की एक बहुत ही बड़ा नमबर होता है उसके बाद एक और इसमें साथ है जहाँ पर लिखा हुआ है look at your right तो वह बंदा उसके लीवर करें आना परेगा तो उसके बाद एक और ऐसमस यहां पर लिखा हुआ है om कि आप काम को मना कैसे कर सकता हुट और मृत क datam सारे पुलिस रोबोट को हरा देता है, तोर देता है, तो उसके बाद स्क्रीन पे उसके सजा का काउंडाउन दिखाता है, दिखाता है कि उसे 340 यार्स के लिए जेल हुआ है, और उसके बाद दिखाता है कि उसने जिन पुलिस रोबोट को तोरा है, उनमें एक एसमेस आता है और उसमें लिखा हुआ है कि Cutthroat नाम का एक बंदा है जिसको कांसाई पुलिस टेशन पे आज execute कर दिया जाएगा मतलब मार दिया जाएगा वो भी एक बहुत बड़ा खुनी है पापी है और तुम्हें उसे बचाना परेगा लेकिन यह याद रखना कि कांसाई पुलिस टेशन का security बहुत ज़़ा टाइट है अगर तुम बचा सकते हो अगर तुम्हें इतना हिम्मत है तो उसे बचा के दिखाना मतलब उसे गुस्सा दिलाने की कोशिश करता है और उसके बचा के उपर तुम्हें शक हो रहा है तो ठीक है मैं उसे बचा के जरूर दिखाऊंगा और यह सीन भी इपर कट हो जाता है तो उसके नेक्स सीन पे एक डार्क रूम पे एक हैकर को दिखा जाता है और वो कहता है कि अब इस बैंक का जो पैसा है सारा का सरा पैसा मेरा ही है तो उसके नेक्स सीन पे दिखाता है कि उस हैकर के पास एक SMS हा था और उस SMS में लिखा हुआ है कि तुम्हारे लिए एक बहुत ही बहतरीन फन गेम है और वो game ये है कि तुम्हें cut throat को rescue करना परेगा cut throat वो बन्दा है जिसको आज कांसाई police station पर execution कर दिया जाएगा मतलब मार दिया जाएगा उससे पहले तुम्हें उसे rescue करना परेगा और अगर तुम ये कर पाए तो तुम्हे 100 million yen मिलेंगे तो उसके बाद वो देखता है कि बाकी के akudama के member को भी एक ही mission मिला हुआ है और सबसे पहले जो ये mission complete करेगा उसे 100 million yen मिलेगा तो वो सोचता है कि ये तो बहुत ही एक fun game है मैं इसमें हिस्सा जरूर लोगा और ये scene में इपरकट हो जाता है तो उसके next scene पे consign northward sky के floating bus का एक scene दिखाता है जहाँ पर एक आदमी को अचनक से heart attack आ जाता है तो उस bus में जितने सारे लोग ते सब लोग कह रहे हैं कि अब हम लोग क्या करें तो दिखाता है कि बहाँ पर एक लिर्की आती है और आने के बाद दिखाता है कि उस लिर्की के पास operation के surgery के सारे के सारे सामान है और वो उस आदमी के सीने को चीर के खतनक तरीके से surgery करने लग जाती है तो बहाँ पर जितने सारे लोग ते सब लोग उसे पूछ रहे थे क्या तुम एक doctor हो और उसके बाद दिखाता है कि बो लिर्की बहुत ही खतनाक तरीके से surgery कर रही होती है जब बाकी के लोग उसे रोकने की कोशिश करता है वो बाकी के लोग को मार देता है और उसके बाद दिखाता है कि आखिर में उसने successfully surgery complete कर लिया है लेकिन एक आदमी को बचते बचते उसने बाकी के सारे के सार आदमी को मार दिया है और दिखाता है कि उसके cell phone पे भी एक ही SMS आता है उस 100 million yen का और उसे भी same mission मिला है cut throat को बचाने का और दिखाता है कि वो भी उसे accept कर लेती है और ये scene भी ही पर cut हो जाता है तो उसके next scene पे हम लोग देखता है कि पूरे शहर में announce कर दिया गया है कि cut throat का आज execution कर दिया जाएगा तो बहुत सारे लोग कांसाई पुली स्टेशन के सामने आते है और दिखाता है कि जितने सारे लोग को contract दिया गया है है का, snatcher, जितने सारे लोग को contract दिया गया है 100 million yen का वो सारे के सारे लोग एक एक करके उस कांसाई पुली स्टेशन के चारो तरफ आ जाते है और ये scene भी पर cut हो जाता है उसके next scene पे कांसाई पुली स्टेशन के अंदर का एक scene दिखा जाता है बहाँ पर उस लेर्की को दिखा जाता है जिस लेर्की को एपिजोट के स्टार्टिंग में दिखाया गया था और दिखाता है कि बहाँ पर जो inspection पुलीस रोबोट है वो उससे पूसता है कि तुमारे पास तो पैसा था लेकिन तुमने उस आदमी को पैसा क्यों नहीं दिया पे क्यों नहीं किया तो वो लेकी कहीती है कि मेरे पास तो पैसा था लेकिन वो पैसा मेरा नहीं था इसलिए मैंने नहीं दिया तो उसके next scene पर दिखाता है कि उस पुलीस टेशन के बाहर अकुदामा सोसाइटी के जो एस क्लास के मेंबर से उन लोगों ने हमला कर दिया है और उसके बाद बहाँ पर जितने सारे पुलीस रोबोट्स थे उन लोगों को हरा के सारे के सारे अकुदामा के मेंबर उस पुलीस टेशन के अंदर घुस जाते है तो उसके नेक सीन पे दिखाता है कि एक पुलीस ऐफिसर उसके चीफ ऐफिसर के रोब में जाके कहता है कि हमारे पुलीस टेशन में अकुदामा के एस क्लास के मेंबर घुस है और उतने में लिएła कि कि बहाँ पर रेड लाइट जल जाता है और दिखाता है कांट्रलूम में जो हैकर बंदा होता है वो उस है को पुलिस टेसन के सार के सरे कंट्री सको हेक कर लिया है और वो कहता है कि अब से कूरियार, ब्रावलर, डॉक्टर और जो काट्थरोट करेगा सब कुछ मैं यहां से नजर रख पाऊंगा, सब कुछ देख पाऊंगा, तो यह सब कुछ देखने के बाद जो पुलिस चीप होता है, वो कहता है कि काट्थरोट को एक्जेक्विशन हौल पे ले चलो, मैं उस जिसमें बहुत ज辣 आकत है, तो दिखाता है कि रख वाले फ्लोर पे बैठा हुआ है, और वो बहा थ से सब कुछ देख रहा है, तो उसके बाद पूर दिखाता है कि उस डॉक्टर के पैर में किसी ने पकल लिया, दिखाता है कि जो ब्राउले वाल आदमी है, घ्षुष न उसने उस डॉक्टर का पैर पकल लिया और उसके बाद उस डॉक्टर को ऊपर छद में फेक के मारती है जिससे कि वो छद का सिलींग तोर के उपर चला जाता है और बहहाँ पर जो हैकर था उसे लेके दोनों ऊपर से नीचे गरते हैं जो डॉक्टर है वो कहती है कि तुम कैसे बेहोश नहीं हुए, यह जो जहर था यह तो एक बड़ा हाती को भी डाउन करने के लिए काफी था, तो उसके बाद दिखाता है कि वो हैकर वाला बंद अपने दोनों ड्रोन को एक्टिवेट कर लेता है, एक ड्रोन उस कूरियर वाल कर दिया तो तुम दोनों भेपराइजड हो जाओगे, और उसके बाद वो डॉक्टर भी कहती है कि मैं भी इसका हिस्सा बनना चाहती हूँ, मतलब इन चारों के बीच में खतनाख फाइट होने ही वाला होता है, दिखाता है कि कहीं से वो पहले वाली लेर्की यहाँ पर आ लेर्की कहती है कि तक हो हिए, अर इसका पैसे तो मेरे पास है, और पाकी के जो आ intersections, कहता है कि अरे यह तुमारा work Coryेंड है, तो बाई बाईवाला बंदा उसके तरफ gunpoint करके कहता है कि नहीं यह कोई भी नहीं है, चलू इसे ही मार डाल دाता आँ जिखाता है कि चारों के चा पाथ पैर कापने लग जाता है या तक कि उसके मूँ से भी एक आवाज नहीं निकलता और बहुत मुश्किल से वो अपना मुँ खोलती है कि मैं हूँ एक सुइंडेला और सुइंडेला का मतलब होता है ठाक जिन लोगों ने बहुत लोगों का सी काटा है उन लोगों को सुइ हैकर हो और उसके बाद दिखाता है कि वो एलिवेटर से कोई नीचे आ रहा है मतलब उस लिफ्ट से कोई नीचे आ रहा है तो वो हैकर वाला बंदा कहता है कि मेरा हैकिंग तो ओलोड़ेड हो गया है मतलब कांट्रोल रूम पर अब मेरा कांट्रोल नहीं है और उसके बाद परा रहता है और बहुत ज्यादा फाइरिंग होता है जिससे कि भापर जितने सारे सेल्स ते बहुत तूट जाते हैं और उन सेल्स में से एक और अकुदमा निकलता है जो कि एक लो लेवल अकुदमा है तो इस अकुदमा को सुनाई देता है 100 मिलियन यान के बारे में और बहुत ज़्यादा लालची हो जाता है कि रुको मेरे लिए रुको मैं भी इस एक्षन में पार्ट लेना चाहता हूं मुझे भी 100 267 यार्ज का जेल हुआ है लेकिन आज हम लोग इसका एक्जेगूशन करेंगे और उसके बहुत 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 सरे लोग बैठे हुए है तो बहुत सरे लोग बैठे हुए है तो बहा पर जितने सरे लोग ते सब लोग मर जाता है और यह देखने के बाद बहुत बहुत सब पर कांसाई पुलिस टेशन के चीफ को दिखा जाता है, दिखाता है कि वो कट्थ रोट के पास जाता है, जाने के बाद बहाँ पर जो ऑफिसर्स रहते हैं, उन लोगों को कहता है कि तुम लोगों ने अभी तक इसका एक्जेकूशन क्यों नहीं किया, तो उसके बाद दिखा है कि उस पुलिस चीफ के पीछे वो हैकर वाला बंदा भी आ जाता है, और दिखाता है कि जो कुरियर वाला बंदा है, जो बाइक वाला बंदा है, उसके पीछे वो पुलिस रोबोट हाथ दो के परा हुआ है, और उसके पीछे कुछ मिसाइल फायर कर देता है, तो दिखात तो उसके बाद दिखाता है कि जो कुरियर वला बन्दा है वो भी उस रोबोट के उपर हमला करता है और जो उसका बाइक है वो एक लोहे में जाके आटक जाता है और इसको बाद दिखाता है कि जो पुलिस रोबोट है वो धीरे धीरे उसके पास जा रहा है और यहाँ पर जो वो लेरकी दूर से ये सब कुछ देख रही होती है और वो कहते हैं कि I am sorry मैं तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं कर सकता तो उसके बाद वो लेरकी अपने हाथ में 500 रियान का कोईन देखती है और देखने के बाद वो सोचती है कि आरे ये तो उसका पैसा है मुझे तो तुम्हें बापस देना था अगर तुम मर गए तो मैं तुम्हें बापस कैसे दूँगा मैं तुम्हें मरने नहीं दे सकता फ्युक्ति मुझे ये पैसा तुम्हें बापस करना है और उसके बाद वो लेरकी एक प्लैन करती है जिससे कि उस courier वाले बंदे को थोड़ा सा time मिल जाता है और उसके बाद दिखाता है कि उसका जो बाइक है वो repair हो जाता है और उसके बाद बहुत ज़्यादा energy आ जाता है और उसके बाद उस बाइक को किसी तरह से बहां से निकलने के बाद उस रोबोट के उपर एक powerful attack करता है जिससे कि वो रोबोट टूट जाता है तो उसके बाद वो बंदा उस लेर्की के सामने आता है आने के बाद कहिता है कि मैं तुम्हें थैंक्यू नहीं बोलूँगा तुमने जो किया उसके लिए और इसके बाद दिखाता है कि वो डॉक्ट को ले जाने नहीं दूँगा मैं तुम सब लोग को execute कर दूँगा तो उसके बाद दिखाता है कि उस पुलिस चिप के पीछे से कोई आता है राने के बाद उसका head chop-up कर देता है सब लोग देखते हैं यह cutthroat है तो उसके बाद स्क्रीन पे cutthroat का prison time दिखाता है और दिखाता करता है कि आरे उन लोगों ने जैसा कहा था तुम तो ले आए सूटकेस मैं जब इजैने में को देख रहा था मुझे लग रहा था क्या यही पर मिशन खतम हो गया इन लोग का काम खतम हो गया लेकि नहीं यही से असली टूइस स्टार्ट होता है तो दिखाता है कि जो cutthroat उसके पास गये तक हो गया उन जानता की कि जो क़्िएर बन्देने, उसके आंदर बहुत सारे बेल्ट बॉंम होता है और सारे के सारे बॉंम भापा जितने सारे लोग के सब के गले में लगा देता है तो यह cutthroat सब लोगों के गले में बिल्ट लागाने का काम इतना जल्नी में करता है कि किसी को समझ भी नहीं आता कि क्या हो रहा है तो सब लोग कहता है कि यह क्या है तो वो कहता है कि यह एक बॉम है तो वो इनोसेंट लेर्की भी कहती है कि यह बॉम है लेकिन मेरे गले में क्यूँ मैं तो इन लोग का हिस्सा भी नहीं हूँ उसके बाद एक पुलिस को दिखाता है दिखाता है कि उसके गले में भी वो बेल्ट है और उसके बाद दिखाता है कि जब वो उस बेल्ट को कोलने की कोशिश करता है वो बॉम फट जाता है और उसका सर धर से अलग हो जाता है और ये देखने के बाद सब लोग बहुत सद़ डर जाते हैं और वो लेकी कहिती है कि मेरे गले से इसे निकालो और तब ही दिखाता है कि वहापर जो बिलिए थी जो कैट थी जो पुसी थी जो पुछी थी वो चिलाता है और दिखाता है कि सब लोग उसके तरफ देख रहा होता है और वो बिल्ली चिला के कहता है कि लगता है सब लोग यहाँ पर मौझूद है और इसी पॉइंट पे यह बल एपिसोड खतम हो जाता है तो next episode कब आएगा मुझे पता नहीं लेकिन मैं कोशिश करूँगा जल से जल लाने का तब तक के लिए बाबाए